है फ्रेंड्स, मैं हूं सत्य। तो आप एक स्विमिंग पूल में बड़े मजे से नहा रहे हो, लेकिन आपको पता भी नहीं है कि उस स्विमिंग पूल में 400 से भी ज़्यादा piranha मछली है। तो एक piranha का झुंड उस स्विमिंग पूल में आपके साथ नहा रहे हैं। ये कोई 70s की हॉलीवुड की ब्लॉकबस्टर शार्क की मूवी की बात नहीं हो रहा है। हम बात कर रहे हैं एक छोटी मछली की जो ग्रेट व्हाइट शार्क से भी कई गुना छोटा है, लेकिन काटने के मामले में ये शार्क से 2 गुना ज्यादा है। इनके दांत इतने नुकीले होते हैं कि अगर ये आपको काट ले तो खून बाहर आने के बाद आपको बिलीव होगा। तो what if, क्या हो अगर आप एक piranha के पूल में आ गए तो आपके साथ क्या होगा, चलिए पता लगाते हैं। ये piranha मछली बहुत ही पुराने स्पेसीज के हैं। साउथ अमेरिका में एक piranha मछली का एविडेंस पाया गया, जिसमें research के बाद पता चला कि ये करीब 25 मिलियन साल का है। लेकिन उस जमाने के जो piranha थे वो आज के टाइम पर नहीं पाए जाते हैं। और आज की मॉडर्न piranha की बात करेंगे तो ये 1.8 मिलियन साल के हैं। तो हमारे पास काफ़ी टाइम है इनके बारे में research करने के लिए कि कैसे ये जायंट piranha इतने छोटे साइज तक इवोल्यूशन हो सके। खैर हो किसी दिन और बात करेंगे, लेकिन अभी हम वापस आते हैं हमारे टॉपिक के ओर। तो कहा जाता है कि ये piranha मछली एक विशेष ब्लड थर्स्टी क्रिएचर है जो कि कुछ मिनटों में आपके पूरा शरीर को नोच सकते हैं। तो क्या ये बात सही है? चलिए इसका आंसर को पता लगाते हैं। साल 1914 यूएस की प्रेसिडेंट थियोडोर रूजवेल्ट ब्राजील में सर्वे कर रहे थे। तो सर्वे के टाइम उन्होंने देखे कि ब्राजील के लोग एक मरे हुए गाय को एक रिवर में फेंक देते हैं, जिस रिवर में भूखे piranha थे। और ये भूखे piranha जब उस मरे हुए गाय को नोच नोच के खा रहे थे तो ये खतरनाक नज़ारा को रूजवेल्ट पास में जाके देखने लगे। तो ये खतरनाक नज़ारा को देखने के बाद रूजवेल्ट ने ये दावा किया कि ये piranha मछली अपने शरीर से भी ज़्यादा बड़े जानवर का शिकार करते हैं। तो इस दावे के बाद 1978 में piranha के ऊपर मूवीज बनना शुरू हो गया, जिसमें piranha को एक खूंखार मछली की तरह बताया गया। लेकिन my dear friend, ये ट्रूथ नहीं है। piranha एक क्लेम फिश है। ये नदी को साफ करने का काम करते हैं। नदी के अंदर जितने भी सारे कीड़े मकोड़े हैं और पौधे हैं उनको खाते हैं। हाँ, piranha के कुछ स्पेसीज शिकारी होते हैं, वो खून से अट्रैक्टिव होते हैं, लेकिन piranha इंसान पर ज्यादातर हमला नहीं करते हैं। वास्तव में तो piranha इंसान से दूर रहते हैं, लेकिन जब एक इंसान मर जाता है और उसकी लाश नदी में आ जाता है। और एक इम्पोर्टेंट बात यह है कि piranha अगर ज्यादा भूखे होंगे तब जाके piranha इंसान के ऊपर हमला करेंगे, लेकिन ऐसा आज तक कभी भी नहीं हुआ है। बल्कि साइंटिस्ट ये प्रूव भी कर चुके हैं कि ऐसा कोई केस भी उनके हाथ नहीं लगा है कि एक piranha का झुंड ने किसी इंसान को मार दिए। सॉरी मूवी लवर्स, लेकिन ये piranha क्या क्या कर सकते हैं ये तो आपको पता चल गया होगा कि ये 50 सेंटीमीटर का piranha का बाइट फोर्स बहुत है। This means कि एक ग्रेट व्हाइट शार्क से भी ज्यादा है और एक अमेरिकन एलिगेटर से भी ज़्यादा है, और एक टी-रेक्स से भी ज़्यादा है, और एक मैगलेडॉन से भी ज़्यादा है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा कभी भी देखने को नहीं मिला। लेकिन ये बात याद रखना कि अगर एक piranha का झुंड आपके ऊपर हमला करता है तो 5 मिनट के अंदर आपका शरीर एक स्केलेटन में बदल जाएगा। लेकिन ऐसा कभी piranha नहीं किए हैं और ना कि कभी करेंगे। लेकिन अभी भी और भी बहुत सारे समंदर के प्राणी हैं जो कि आपके उम्मीद से भी ज़्यादा खतरनाक है, तो किसी और दिन उनके बारे में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा comment में बताना, और ये वीडियो अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर और चैनल को नीचे सब्सक्राइब कर देना। लेकिन तब के लिए keep learning, keep growing and save water. जय हिंद, जय भारत।